हेलो दोस्तों मैं हूँ ट्रावल डुढशन और आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं ट्रावल करते हुए हमें किस तरह की साउधानी रखनी चाहिए ताकि हमारा मज़ा भी ना बिगड़े और हम कोवीड-19 से सुरक्षित भी हो सके कई स्टेट और कई सिटी ओपन हो चुके हैं जहां पर आप घुमने जा सकते हैं लेकिन कोवीड-19 के केसे साई दिन बढ़ते ही जा रहा है और फ्यूचर में भी एक तरह का ये न्यू नॉर्मल हो जाएगा तो ये जो स्टेट में बताने जा रहा हूँ ये आपको मदद करेगा अपने हॉलिडेज को इंजॉई करने में साथी साथ साओधानी रखने में ये पार्ट टू है, पहले पार्ट पे हमने डिसकस किया था कि हमें क्या-क्या साउधानी रखना चाहिए एरपोर्ट पर और दूसरे पार्ट पे हम डिसकस करने जा रहा है पूरी की पूरी ट्रैवलिंग पर तो इसमें मैं आपके साथ 10 पॉइंट शेर करने जा रहे हैं तो चली ये शुरू करते हैं अगर आप ट्रेन, फ्लाइट या कुछ भी बुक कर रहे हैं तो कोशिश करें कि ये ओनलाइन करें ताकि फिजिकल कॉंटेक्ट से बस सके और बोर्डिंग पास भी मशीन से निकाले ना कि डेक्स पर जाके निकाले जितना फिजिकल कॉंटेक्ट से दूर रहे गे उतना सामने वाले के लिए और आपके लिए अच्छा ही होगा नमबर दो, फर्स्ट थिंक फर्स डॉक्टर और गवर्मेंट इस महामारी के शुरुआस से ही बोल रहे है कि अपने आसपास बहुत साफ सफ़ाई रखे आप कहीं भी बहार जाए तो अपने सास सैनिटाइजर जरूर रखे सैनिटाइजर वो भी जिसमें 60% अलकॉल कंटेंट हो केसी भी चीज़ को टच ना करे तो अगर आप टच कर रहे हो तो गलव स्पेंट टच करे और बाद में साउधानी के लिए अपने हातों को सैनिटाइज भी कर ले मास्क लगाए रखे और मास उताने की चेतना ना करे नमबर तीन सैनिटाइज द एरिया ट्रेन में बेटते समय पूरी सीट को डिसिंफेक्टेट स्प्रेज से अच्छी तरह सेनिटाइज कर ले और बार-बार स्टेशन में उतरने से बचे अगर फ्लाइट से जा रहे हो तो मिडल सीट पे बेटने से बचे तो विंडो सीट ले जो मैंने आपको पार्ट वन पे फ्लाइट के बारे में डिटेल में बताया है ट्रेन में अपनी खुद की चादत तकिया लेके जाए और पैक्ड फूड ही खाए अगर आप कार से टैवल कर रहे हो तो मोस्ट इंपोर्टेंट चीज जिस पे ध्यान देना चाहिए वो यह है कि आप अपने स्टॉप्स कम से कम रखे साथ ही गलोफ्स मार्क्स और सनिटाइजर, डिसिंफेक्टेंट, स्प्रे और डिस्पोजर गलोफ्स अपने साथ कार में रखे वो खास कर बच्चों को कार से बाहर उतरने के लिए मना करे एक इंपोर्टेंट टिप ये भी है कि आप जहां भी जाए अपने साथ खुद का लंच और खाने पीने का सामान लेके जाए वाटर बोटर्स भी खुद की ही कैरी करे जितना हो सके पब्लिक वाटर से या पब्लिक खाने से बचे जितना आप भार की चीजों से कॉंटेक्ट में कम आएगे रिस्क के चांसे उतने ही कम रहेगे जिस भी होटल या रूब में आप स्टे करने वाले हैं पहले से ही आप वहाँ के पब्लिक एरियास, एलिवेटर्स और आसपास के जगाओं की क्लिनिक फैसिलिटी जरूर चेक कर ले इसी के साथ साथ दौबी में, पार्किंग में, फ्रेंट डेस्क एरिया में, सोशल डिस्टेंसी के क्या-क्या मेजर्स लिये जा रहे हैं उस पर भी जरूर ध्यान दे, ट्राइ कीजिए कि आपको वह रूम मिले जो एटलीस 24 घंटे से खाली हो और रूम में पहुचते ही डोर नोब, टेबल, ग्लासे, लाइट स्विचेस आधी को अच्छी तरह से डिसिंफेक्टेंट स्प्रे से साफ कर ले और खास कर रूम की चाबी को टच करने से पहले डिसिंफेक्टेंट स्प्रे से उसको साफ करें किसी भी जगह ट्राइवल करने से पहले आप उस जगह के लिवल ओफ डैथ, लेवल ओफ रेस्टिशन जैसी डिटील ज़रू ले ले और ये सारे इंफर्मिशन आपको उस सिटी या कंट्री की लोकल है डिपार्टमेंट की वेबसाइट से मिल जाएगी ये इंफर्मिशन गैदर करना इसलिए भी ज़रूर है क्योंकि हमें नहीं पता कि वहां के रिस्टिक्शन कब लोकल कंडिशन के कारण चेंज हो जाए इसलिए पहले से आपकी ट्रैवल डिस्टिशन की कंडिशन को जान लेना बहुत ज़रूरी है अगर आपका बड़ा सफर है तो भूग तो लगेगी ही तो उस कंडिशन में कोशिश करें कि पैक्ड फूड ले या फिर अगर धाबे से खाना पड़ रहा है तो अपने सा डिस्पोजल प्लीट साथ में लेके चले कोशिश करें कि उनके बड़तनों से या उनके डिस्पोजल प्लीट के इस्तिमाल से बचे भारा सरकार ने खास तो रूपए COVID-19 से बचाओ के लिए आरोगय सेतू एब बनाई है जिससे आपको ये पता चलता है कि आपके आसपास कितने लोग इंफेक्टेड है और अगर आप उनके कॉंटेक्ट में गलती से भी आ गए हो तो वो आपको इंफर्म कर सके जिससे आपकी आपकी फैमली और सोसाइटी का नुकसान ना हो तो इस एप को जरू इंस्टॉल करें और अगर आप इंडिया के बाहर ट्रैवल करना चाह रहा है तो हर देश में इस तरह की आप मुझूद है तो उस कंट्री की आप को जरू इंस्टॉल करें जहां भी जा रहे हो वहाँ का पहले ये चेक कर ले कि क्या क्या रिकार्मेंट है अगर COVID-19 का टेस्स लिखा है तो वह पहले करवाले कहीं डेस्टिनेशन में मिनीमम पांच दिन स्टे करने की रिकार्मेंट होती है कि आपको वहाँ पे पांच दिन का मिनीमम होटल बुकिंग होना चाहिए तो आप ओनलाइन या ओफलाइन होटल बुक कर ले बहुत ज़ादा बजट होटल बुक करने से बचे क्योंकि वो प्रिक्योशन उतनी अच्छी तरह से हंडल नहीं कर पाते कहते हैं न जान है तो जहां है फ्यूचर में ये इन्फेक्शन कितना फैलेगा और कब तक रहेगा हमें नहीं पता लेकिन न्यू नॉर्मल आ चुका है जिसके अंदर हमें अपनी सुरक्षा रखनी है और इसी सुरक्षा के साथ आगे जीना है तो ये छोटी-छोटी चीजों की वज़े से आप इन्फेक्टेट होने से बस सकते हैं अगर आप specially अगली वीडियो पर थैंक यू रखनी है जो आप इस अरोग और आपनी है आपर आप आपानी है लागे मालों की वार आपनी है